मुजफ्फरनगर में देर रात्रि और सुबह तक हुई तेज हवाओं के साथ बारिश के कारण किसानों को काफ़ी नुकसान झेलना पड़ा है। देर रात्रि आए तूफान ने गेहूं और सरसों की फसल को काफ़ी नुकसान पहुंचा है, जिससे किसान काफ़ी परेशान हैं। मौसम विभाग अधिकारी पान सिंह ने कहा कि इस समय की बारिश नब्बे फीसदी फसलों के लिए नुकसानदायक है। मार्च महीने में 80 मिलीमीटर बारिश हो चुकी है।
इससे काफ़ी नुकसान है जी मतलब गेहूँ की फसल गिर गई जी। पीछे बारिश हुई थी उसमें काफ़ी नुकसान हुआ इसमें भी काफ़ी नुकसान हो गया गन्ना भी गिर गया तो काफ़ी नुकसान होया जी इसमें।
तो बारिश से किसानों को बारिश आई थी।
हाँ जी काफ़ी गिरी जी मतलब हवा काफ़ी तेज़ थी आंधी तूफ़ान चला था काफ़ी नुकसान हुआ।
जी। काफ़ी नुकसान तो परेशानी बढ़ गई है फिर दोबारा।
हाँ जी दोबारा परेशानी बढ़ेगी ये।
मार्च मार्च में लगभग 80 मिलीमीटर बारिश हो चुकी है और कई दिन बारिश हुई है।
जी। जी।
जो अब बारिश हो रही है, रात में 21.0 मिलीमीटर बारिश हुई है
जी।
और हवा के साथ, तेज़ हवा के साथ हुई है।
जी।
तो इस बारिश से ज़्यादातर नुकसान ही नुकसान है, फ़ायदा कुछ नहीं है।
जी।
अगर ओलावृष्टि अगर जहाँ जहाँ भी हुई है तो जैसे बाग हैं, बाग पर मॉल फल रहा है, वो है फसल झाड़ दी, गेहूँ पके खड़े हैं हैं गेहूँ की फसल बेकार कर दी, लाई जिसकी पड़ी अभी लाई सरसों नहीं उठी वो बेकार कर दी, जिनका गन्ना बुआई हो रही थी पलेवा डेल कर दिए, जिनके गन्ना बो गया उनके लिए नुकसानदायक है।
जी। जी।
कुल मिला करके नाइन्टी परसेंट ये वर्षा नुकसानदायक ही है।
सभी फ़सलों को नुकसान।
सभी।